Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, वाइट वाले रसगुल्ले तो आपने बहुत खाए होंगे। चलिए आज बनाते हैं हम कुछ यम्मी और टेस्टी रसगुल्ले जो कि ना हेल्दी भी होगा और खाने में सुपर टेस्टी भी होगा। तो चलिए इस रेसिपी को देखते हैं। I hope आपको पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए नॉर्मल आप जो दूध लेते हैं, आप ऐसा छेना निकाल लीजिए, ठीक है। तो ये मैंने छेना निकाल लिया। जैसे आप फाड़ते हैं ना, सेम वही प्रोसीजर है। विनेगर या नींबू के साथ आप इसे फाड़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद मैंने उसे छान कर रख दिया है एक स्टेनर में। उसके बाद यहाँ मैं बना रही हूँ गुड़ का सिरप। तो मैंने एक कटोरी गुड़ ले लिया है और इसी से मैं पाँच कटोरी पानी डाल दूँगी, ठीक है। तो मेज़रमेंट यही रहेगा, एक कटोरी गुड़ और पाँच कटोरी पानी। फ्रेंड्स, ये जो रसगुल्ले हैं ना, बहुत ही यम्मी लगते हैं। आप ये मत सोचना कि गुड़ का बना है तो इसका टेस्ट कैसा होगा। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट है, बहुत ही टेस्टी लगता है। बट मैं जो बना रही हूँ रस गुड़ ना, मतलब रसगुल्ले, वो बना रही हूँ खजूर गुड़ से। मेरे पास खजूर गुड़ रखा था। ये एक मतलब ये भी एक गुड़ होता है, इसमें खजूर का फ्लेवर होता है। तो ये मेरे पास था तो मैं बना रही हूँ, आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल गुड़ का भी बना सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो एक घंटे हो गए थे और जो मेरा छेना था मैंने इस तरीके से स्टेन करके रख दिया था छन्नी में। उसके बाद देखिए इस तरीके से आपको हाथ से इसको मसलना है, बहुत अच्छी तरीके से मसलना है। इस प्रोसेस को होने में around seven to eight minutes आराम से लग जाते हैं, ठीक है, क्योंकि एकदम हमको स्मूथ इसको करना पड़ता है। तो मैंने अभी आपको फास्ट करके दिखा रही हूँ। उसके बाद हमें इसे मिलाना है दो चम्मच कॉर्न स्टार्च, ठीक है। कॉर्नफ्लावर होता है ये, इसीलिए इजीली मार्केट में मिल जाता है, आप इसे मिला लीजिए। अगर ये नहीं है आपके पास तो आप अरारोट मिला लीजिए, अरारोट भी नहीं है तो आप थोड़ा सा मैदा मिला लीजिए, बस ज़्यादा नहीं, एक से डेढ़ या दो स्पून, बस इतना ही, ठीक है। तो बस इसे मिला के भी फिर हमें दो मिनट अच्छे से मसल लेना है। टोटल मुझे सात या आठ मिनट लग गया था इस प्रोसेस को करने के लिए, क्योंकि हमें इसे एक स्मूथ सा डो बना लेना है ताकि जो रसगुल्ले डालें वो फटे ना, एकदम अच्छे से स्पॉन्जी बने, ठीक है। तो अगर आप इस स्टेप को फॉलो करोगे तो आप देखोगे आपके रसगुल्ले ना बहुत सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेंगे और तभी खाने में मज़ा भी आते हैं उन रसगुल्लों को। तो देखिए मैंने इसे करते करते अच्छा सा स्मूथ सा डो बना लिया। उसके बाद आप देख लेना अगर बन जाता है ना तो फिर बस वहीं पे आप इसको रोक दीजिए इस प्रोसेस को। देन आप इसको छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड कर दीजिए, जितने बड़े आपको रसगुल्ले बनाने, वैसे भी साइज़ इनकी डबल या बड़े हो ही जाते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग साइज़ देख लीजिए जैसा आपको बनाना है। मैंने बनाए थे ना इतने में तो मेरे ट्वेल्व रसगुल्लास बन गए थे बड़े आराम से। तो बस ऐसे में देखिए चिकने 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 गोले बन रहे हैं। चिकने गोले बनते हैं तो आप समझ जाइए कि आपका जो डो है बहुत अच्छा रेडी हुआ है। अगर फटा हुआ रहेगा तो डो आपका परफेक्ट नहीं है, ठीक है। और जो कॉर्न स्टार्च मिलाए ना वो भी कम ही मिलाना है, सिर्फ बाइंडिंग के लिए हम मिलाते हैं ताकि जो उसका टेस्ट हो वो ओवरफ्लो ना हो, कॉर्न स्टार्च का टेस्ट हमारे रसगुल्ले का छेना का ही आए, ठीक है।
तो ये देखिए मैंने गोले बना लिए हैं, जितने बने मैंने बारह बनाए थे आई थिंक, और मीडियम साइज़ थे, बहुत छोटे भी नहीं थे, बहुत बड़े भी नहीं थे। और फ्लेवर के लिए ना मैं गुड़ में थोड़ी सी इलायची भी डाल दे रही हूँ। ये देखिए यहाँ मैंने इसको चढ़ा दिया था और ये घुल गया है, कोई सिरप नहीं बनाना है, बस इसको पिघला देना है, हमको मेल्ट करना है जैगरी को, गुड़ को, ठीक है। तो गुड़ ये वाला मतलब खजूर गुड़ है, बहुत सारे लोग जानते होंगे खजूर गुड़ के बारे में, इसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और ये ठंड में मोस्टली मिलता है और मैं इसे लेके रख लेती हूँ एक से दो पीस कभी भी कुछ रेसिपी के लिए। इसकी खीर भी बहुत अच्छी बनती है इस जैगरी वाले खजूर गुड़ की। तो बस इसे मैंने अच्छे से बॉईल कर दिया। और एक बात का ध्यान देना है, जब भी आप रसगुल्ले बनाएं ना, आपका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हाई होना चाहिए, मतलब बॉइलिंग बॉईल होना आपका रुकना नहीं चाहिए। बॉईल होते होते में ही आपको अपने रसगुल्लों को डालते जाना है, एक एक, कभी भी एक साथ ना डालें, एक एक डालते जाएं। और बस जिस तरह से मैं डाल रही हूँ, ठीक है। तो ये देखिए बॉईल होते रहा हो रहा है और मैं रसगुल्ले अपने डालते जा रही हूँ। बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना गुड़ के रसगुल्ले। और जो वेट लॉस कर रहे हैं ना, उनको अगर मीठे खाने की क्रेविंग होती है तो वो भी इन रसगुल्लों को दिन में एक तो यूज़ खा ही सकते हैं। तो आपके मीठे की क्रेविंग भी दूर हो जाएगी क्योंकि आपने गुड़ का खाया हुआ है और आपको हेल्दी भी रहेगा। तो बस ये ऐसे बॉयल हो रहा है। अब मैं इसमें लगा दूंगी कुकर की लिड और इसमें दो सीटी, दो सीटी लगा के मैं इसको छोड़ दूंगी, ठीक है, बंद कर दूंगी गैस को। तो इसको बनने में पाँच मिनट लगता है, पाँच मिनट में हो जाता है, दो सीटी लग जाती है। फिर मैं इसे बंद कर दी थी, उसके बाद मैंने इसको थोड़ी देर बाद खोला, ठंडा जब हो गया। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ गुलाब जामुन का अभी टेक्सचर आया है, ठीक है। अभी मैंने जस्ट इसको खोला है। उसके बाद इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि वो कुकर गर्म था तो उससे ट्रांसफ़र हो जाएगा दूसरे बर्तन में। और जब ये नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा फिर हम इसको रख देंगे फ्रिज में। और फ्रिज में रखने के बाद ही इसका जो टेस्ट है, इसका जो टेक्सचर है वो आपको पता चलेगा, क्योंकि अभी थोड़ा सा ये और भी फूलेगा, ठीक है। तो बस इसे मैं रख दे रही हूँ फ्रिज में। उसके बाद मैं मिलती हूँ और दिखाती हूँ फाइनली इसका लुक और इसका टेक्सचर कितना स्पॉन्जी हमारा रसगुल्ला बना हुआ है, ठीक है। ये देखिए अब ये फ्रिज से मैंने निकाल दिया, अब मैं आपको इसको दबा के दिखाती हूँ। इतना स्पॉन्जी बना था, इतना यमी बना था ना, ये देखिए बिल्कुल भी टूट नहीं रहा, एकदम स्पॉन्जी हुआ है। तो देखिए इस तरीके से, तो इससे पता चलता है। तो आई होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक करिएगा। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care and must try.